मित्रों, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। 2 अगस्त यानी कि मंगलवार के दिन नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाएगा। जिन लोगों के कुंडली में काल सर्प दोष होता है या राहु या केतु की महादशा चल रही होती है, उन्हें जीवन में अनेक प्रकार के परेशानियों का सामना करना पड़ता है। लेकिन ऐसे में अगर नाग पंचमी पर उपाय किया जाए, वो भी अपनी राशि के अनुसार, तो इससे छुटकारा मिल सकता है। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि राहु केतु की अगर महादशा चलती है तो हमें क्या उससे दिक्कतें आती है। तो बहुत सारे लोगों को तो यह पता भी नहीं चलता, खास करके जिनका के जन्मतिथि, जन्म समय उनको ज्ञात नहीं होता, उनकी कुंडली जीवन भर नहीं बन पाती है। ऐसे में जब उन पे राहु और केतु की महादशा चलती है तो उन्हें पता भी नहीं चल पाता है और कई लोग अच्छे ज्योतिषी के पास पहुंच नहीं पाते हैं, तो उन्हें भी राहु केतु की महादशा का पता नहीं चल पाता है। जब भी राहु केतु की महादशा चलती है तो अनेक प्रकार के जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आप कोई भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता नहीं मिलेगी, बहुत सारा मेहनत करेंगे थोड़ा सा फल उसका प्राप्त होगा। तो इन सभी चीजों से मुक्ति पाने के लिए अपने जीवन में भाग्य का साथ मिले, इसके लिए काल सर्पदोष किन्हीं के कुंडली में है तो उनसे मुक्ति के लिए हमें नाग पंचमी के शुभ अवसर पर कुछ न कुछ उपाय जरूर करना चाहिए अपनी राशि के अनुसार। इससे जिनके कुंडली में कुछ दोष है उनके लिए भी लाभदायक होता है और जिनके कुंडली में कुछ दोष नहीं है तब भी लाभदायक होता है। कोई भी राशि अनुसार इस उपाय को कर सकते हैं। तो आइए वही हम जानने वाले इस वीडियो के माध्यम से मेष से मीन राशि के लिए कौन सा मंत्र उन्हें जाप करना चाहिए और कौन सा उपाय उनको करना चाहिए नाग पंचमी के शुभ अवसर पर भाग्य का साथ मिले, राहु केतु से मुक्ति मिले, काल सर्प दोष से मुक्ति मिले। इसके लिए सबसे पहले तो सभी राशियों के लिए मैं कुछ उपाय बता देता हूं। नाग पंचमी के शुभ अवसर पर शिवलिंग पर चांदी से निर्मित नाग नागिन का जोड़ा या फिर पंचधातु से भी निर्मित नाग नागिन का जोड़ा आप चढ़ाइए। इससे सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है और आपको राहु केतु के महादशा से भी मुक्ति मिलती है। अब आपके मन में यह प्रश्न आएगा कि नाग नागिन का जोड़ा हमें कहाँ से प्राप्त होगा। तो किसी भी सोने चांदी के दुकान पे आप जाएंगे तो वहां उनके पास पहले से ही निर्मित चांदी के नाग नागिन का जोड़ा होता है, तो आपको मिल जाएगा। बहुत ही कम दामों में मिलता है क्योंकि बहुत छोटे-छोटे नाग नागिन के जोड़े को बनाया जाता है। अब आइए जानते हैं मेष से मीन राशि वालों के लिए क्या-क्या उपाय करने चाहिए। सबसे पहली राशि है मेष राशि। तो मेष राशि की ही बात करते हैं। उन्हें नाग पंचमी के दिन 108 बार ओम वासुके नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए। ये वासुकी नाग के लिए है। वासुकी नाग वही नाग है जो कि भगवान शिव के गले में रहते हैं और इन्हें रुद्राष्टाध्यायी का पाठ भी करना चाहिए। इन दोनों उपायों को करेंगे तो इन्हें परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। दूसरी राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए ओम सुलिने नमः इस मंत्र का जाप इनको करना चाहिए और नाग पंचमी से नियमित रूप से एक उपाय इनको करना चाहिए। एक तांबे का छोटा टुकड़ा बहते हुए किसी जलधारा में अर्पित करना चाहिए और नाग पंचमी से ठीक 40 दिनों तक लगातार इनको ये करना चाहिए। ये उपाय करने से इनको राहु केतु के कुप्रभाव से मुक्ति मिलती है। तीसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए मंत्र है ओम सर्पाय नमः। इस मंत्र का जाप आपको नाग पंचमी के दिन 108 बार करना है और नाग पंचमी से अगले 40 दिनों तक लगातार आपको किसी भी कुष्ठ रोगी को मूली का दान जरूर करना है। चौथी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि के लिए मंत्र है ओम अनंताय नमः। और कर्क राशि को क्या करना है, नाग पंचमी से अगले 8 दिनों तक बहते हुए किसी जलधारा में नारियल को प्रभावित करना है। नारियल जो हो, ऐसे नारियल का चयन करें कि उस नारियल में पानी हो और वो नारियल छीला हुआ नहीं हो, उसमें छिलके भी होने चाहिए। पांचवी राशि है सिंह राशि। सिंह राशि वालों को ओम कर्कोटाय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए और उपाय में एक लाल कपड़े में नारियल और 4 बादाम को बांध दें और किसी गड्ढे में इसे दबा दें और ऐसे जगह में गड्ढे को दबाएं कि कोई इसे खोलकर निकाले नहीं, किसी प्रकार का जानवर उसे खोलकर नष्ट ना करे, तो इतनी गहराई में उसे जरूर दबाएं। छठी राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को मंत्र का जाप करना है ओम कंबलाय नमः और नाग पंचमी के दिन से लेकर 5 दिनों तक लगातार शिव मंदिर में मिश्री का प्रसाद जरूर चढ़ाएं। सातवीं राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों को मंत्र का जाप करना है ओम शंख पालाय नमः और इन्हें उपाय जो करें तुला राशि वालों को, नाग पंचमी के एक दिन पहले ही रात्रि में जौ के कुछ दाने अपने सिरहाने में रखकर सोएं और नाग पंचमी के दिन सुबह में पक्षियों को खिला दें। आठवां राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए मंत्र रहेगा ओम तक्षकाय नमः और वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय रहेगा नाग पंचमी के दिन नागदेव के पूजन के साथ श्री गणेश की पूजा जरूर करें और आपको गणेश जी को लड्डुओं का भोग जरूर लगाना है। अब बात कर लेते हैं नौवीं राशि यानी कि धनु राशि की। धनु राशि वालों को मंत्र का जाप करना है ओम पृथ्वी धाराय नमः और इनको उपाय करना है नाग पंचमी के दिन किसी भी सपेरे से नाग या सर्प को खरीदें और उन्हें मुक्त कर दें।
दसवीं राशि है मकर राशि, इनको मंत्र का जाप करना है ओम नागाय नमः। और मकर राशि के लिए उपाय रहेगा नाग पंचमी से हर शनिवार के दिन लगातार 11 शनिवार को करना है ये काम। तिल और जौ का दान किसी जरूरतमंद व्यक्ति को करना है, किसी गरीब व्यक्ति को करना है। ग्यारहवीं राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को मंत्र का जाप करना है ओम कुलिसाय नमः। और कुंभ राशि वालों को उपाय क्या करना है, नाग पंचमी के दिन कोयले को ले लें, एक मुट्ठी में जितना भी आपके कोयला आता है, और उन्हें किसी बहती जलधारा में प्रभावित कर दें। बारहवीं राशि है मीन राशि। मीन राशि वालों को मंत्र का जाप करना है ओम अश्वत्थराय नमः। और इनको उपाय करना है शिव जी के किसी मंदिर में जाना है और अष्ट धातु का कड़ा पहनना है। तो क्या करना होगा आपको, एक दिन पहले ही या उस दिन ही अष्ट धातु का कड़ा खरीद लें और उसे लेकर गंगा जल से धो लें। आप धोने के बाद शिव मंदिर में जाएं, वहां अपनी पूजा पाठ करने के बाद उस कड़े को धारण कर लें और इस कड़े को हमेशा के लिए धारण करके रखना है आपको। तो ये उपाय मैंने 12 राशियों के लिए बताए हैं, आप भी करिए, आपको इसका निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।